Hello friends, let's continue learn vocabulary session. Medical practitioner को हम कंटिन्यू करेंगे और आज का हमारा जो सेशन है वो Medical Practitioner Part 2 पर है। ठीक है, लास्ट सेशन में हमने कुछ वर्ड्स पढ़ा था, उसे हम कंटिन्यू करेंगे। तो लास्ट में सेशन में हमने एक वर्ड पढ़ा था डर्मेटोलॉजिस्ट। ठीक है, तो dermatologist is the combination of two word derma and logos. ये लास्ट टाइम मैंने बताया था। डर्मा का मतलब होता है स्किन एंड लोगोज का मतलब होता है साइंस और स्टडी करना। ठीक है, साइंस और स्टडी करना। इसका क्या मतलब हो गया, जो डर्मेटोलॉजिस्ट होता है वो स्पेशलिस्ट इन स्किन डिसऑर्डर होता है। ठीक है, तो स्पेशलिस्ट इन स्किन डिसऑर्डर यानी स्किन से जुड़े हुए जो भी डिसऑर्डर हो गए, स्किन इन्फेक्शन हो, इन्फ्लेमेशन हो, कुछ भी हो, तो उसका जो स्पेशलिस्ट होगा वो डर्मेटोलॉजिस्ट होगा। यानी कि यहाँ से हम सीधा पता कर सकते हैं, ये जो वर्ड है डर्मा, बेस डर्मा, आगे आने वाले कुछ वर्ड्स में हम इस तरह से देखेंगे कि डर्मा वर्ड आपको अगर किसी वर्ड में भी मिलता है, ठीक है, ये जो रूट वर्ड है डर्मा, इससे आप स्किन से रेफरेंस सीधा बना सकते हैं। यानी कि ये जो डर्मा है, सीधी सीधी हम कह सकते हैं ये जो डर्मा वर्ड होता है, बेस रूट वर्ड, ये रेफरेंस टू स्किन होता है, यानी कि ये स्किन को रेफर करता है। तो डर्मा वर्ड लेके हम कंटिन्यू करेंगे। डर्मा का मतलब हो गया रेफरेंस टू स्किन। तो कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जो हम देख के ही पहचान सकते हैं, जैसे कि पहला वर्ड है हमारा हाइपोडर्मिक। ठीक है, तो हाइपोडर्मिक, यहाँ पर डर्मिक आ रहा है, यानी कि ये स्किन से रिलेटेड हो गया, एंड हाइपो, ये दो वर्ड का कॉम्बिनेशन है, हाइपो प्लस डर्मा। हाइपो का मतलब हो गया है अंडर और डर्मा हो गया है स्किन। ठीक है, अंडर का मतलब क्या हो गया, यानी अंडर द स्किन, स्किन के अंदर जाना। ठीक है, अंडर द स्किन। जैसे कि हम बोल सकते हैं, जैसे कि जो निडल होता है, अगर किसी को इंजेक्शन दिया जाता है तो निडल स्किन के अंदर तक चला जाता है, तो needle penetrates under the skin, needle penetrates under the skin. ठीक है, इस तरह से हो गया हाइपोडर्मिक। नेक्स्ट वर्ड है ईपीडर्मिस। ये दो वर्ड का कॉम्बिनेशन है, ईपी प्लस डर्मा। ईपी का मतलब हो गया आउटर एंड डर्मा स्किन। ठीक है, हाइपो मतलब हो गया अंडर एंड ईपी मतलब हो गया आउटर, यानी कि आउटर लेयर ऑफ स्किन, हम बोल सकते हैं outer layer of skin, outer layer of skin, यानी कि एपिडर्मिस का मतलब है आउटर लेयर ऑफ स्किन। जैसे कि हमने साइंस में पढ़ा है प्लांट में कि प्लांट में आ, हमने पढ़ा है ना आउटर लेयर को एपिडर्मिस बोलते हैं, फिर इंडोडर्मिस, एक्सोडर्मिस, इस तरह से तीन पार्ट होता है। उसी तरह से तो वही हो गया है कि एपिडर्मिस मीन्स हो गया outer layer of skin. Next word है टैक्सीडर्म। टैक्सीडर्म, ठीक है, ये दो वर्ड से मिलकर बना हुआ है, टैक्सी प्लस डर्मा। टैक्सीडर्म का मतलब है who prepares the stuff and mounts the skin of animals, यानी कि जो लोग एनिमल की स्किन निकाल कर उससे स्टफ बनाते हैं, यानी कि कुछ प्रोडक्ट्स वगैरह बनाते हैं, कुछ सामान बनाते हैं, उसे हम टैक्सीडर्मिस बोलते हैं, ठीक है। तो टैक्सीडर्म का मतलब हो गया है हु प्रिपेयर्स स्टफ, यानी सामान बनाते हैं, and mounts the skin of animal, animal के स्किन निकाल कर उससे कुछ सामान बना। अगला वर्ड है पैचीडर्म। पैचीडर्म से, ठीक है, pachy plus derma, pachy plus derma. Pachy का मतलब होता है थिक, यानी कि मोटा बोल सकते हो, मोटा, ठीक है, और डर्मा स्किन हो गया, यानी कि वो एनिमल्स जिनके स्किन बहुत मोटे होते हैं उसे हम पैचीडर्म बोलते हैं। अनइवन और बहुत ही थिक स्किन वाले जो एनिमल्स होते हैं उन्हें हम पैचीडर्म बोलते हैं। जैसे कि एलिफेंट है, हिप्पोपोटामस है, राइनोसोर, ये जो भी एनिमल्स होते हैं इनके स्किन बहुत ही मोटे होते हैं और इन्हें पैचीडर्म कहा जा सकता है, ठीक है। तो एनिमल्स विथ थिक स्किन हम कह सकते हैं, animals with thick skin, pachyderm, ठीक है। तो हम लोग का सारा वर्ड जो है वो डर्मा से रिलेटेड आ रहा है। इसके बाद का जो वर्ड है वो है डर्मेटिटीज़। डर्मेटिटीज़, यहाँ भी डर्मा आ रहा है। Dermatitis is the general name, is the general name for all skin infection या इन्फ्लेमेशन बोल सकते हैं, ठीक है। तो स्किन से जुड़े हुए जितने भी इन्फेक्शन इन्फ्लेमेशन होते हैं उसको एक जनरल वे में अगर हम कहें, जनरल नेम अगर उसका दें तो वो हमारा डर्मेटिटीज़ होता है। तो डर्मा से जुड़े हुए हमने कुछ वर्ड्स पढ़ लिए हैं, आइए अभी क्विक रिवीजन कर लेते हैं। ये बिल्कुल भी टफ नहीं है, बहुत ही आसान है।
सबसे पहले हमने देखा डर्मेटोलॉजिस्ट जो कि स्पेशलिस्ट होता है in skin in skin related disorder में, ठीक है। ये दो वर्ड का कॉम्बिनेशन होता है, डर्मा और लोगो, लोगोस। तो डर्मा का मतलब हो गया स्किन, लोगोस हो गया साइंस और स्टडी, यानी कि जो इस पे स्टडी करता है, ठीक है ना, यानी कि जो स्पेशलिस्ट होता है। डर्मा हमेशा रेफर टू स्किन ही होता है, स्किन को रेफर करता है। तो इससे जुड़ा हुआ कुछ वर्ड्स है हमारा हाइपोडर्मिक, एपिडर्मिस, टेक्सीडर्मिस, ठीक है। हाइपो का मतलब हो गया है अंडर, हाइपो का मतलब अंडर और ईपी का मतलब होता है आउटर। हाइपोडर्मा यानी कि अंडर द स्किन, जो स्किन के अंदर जाएगा, और एपिडर्मिस यानी कि outer layer of the skin का जो ऊपरी लेयर होता है वो आउटर लेयर हो गया। टैक्सीडर्म यानी कि जो लोग एनिमल्स के स्किन निकाल के उससे स्टफ्स बनाते हैं वो हो गया टैक्सीडर्म। इसके बाद है पैचीडर्म, यानी कि पैची का मतलब हो गया थिक स्किन होना, ठीक है, थिक यानी कि जो भी एनिमल्स है जिनके स्किन बहुत मोटे होते हैं, जैसे कि एलिफेंट और हिपोपोटामस वगैरह, वो हो गया पैचीडर्म। एंड डर्मेटिटिस यानी कि all type of skin inflation, inflammation और इन्फेक्शंस जो भी होते हैं उनका एक जनरल नेम।
ओके फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching this video.